आज हम 3.2 में trigonometric function का introduction देंगे। 3.1 में हमने रेडियन और डिग्री के बारे में पढ़ा था, तो इसमें हम trigonometric function चेक करते हैं। मैट्रिक फंक्शन, trigonometric function को कैसे यूज किया जाता है कि हमारे पास एक क्वाड्रेंट है, ठीक है, तो <clears throat> इसका रेडियस मैंने वन के इक्वल ले लिया। एक सर्कल ड्रॉ कर देते हैं इस क्वाड्रेंट में। ये रेडियस कितना ले लिया, वन के इक्वल ले लिया। ये रेडियस कितना ले लिया, वन। तो इसका मतलब ये रेडियस भी कितना होगा, वन के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है। तो एक एक्स एक्सिस, एक्सिस पर क्या होगा, वन और जीरो होगा यहाँ पर, और यहाँ पे कितना होगा, जीरो वन होगा, ठीक है। एज इट इज यहाँ पर माइनस वन और जीरो, इस साइड जीरो और माइनस वन, ठीक है, ऐसे होगा। अब ये जीरो वन लिए हैं, वन जीरो क्यों लिए हैं, क्योंकि ये आपका तो जीरो डिग्री पर होता है, ये एक्स एक्सिस जो होता है जीरो डिग्री पर होता है। एक्स, एक्स एक्सिस कितने पर होता है, जीरो डिग्री पर होता है, और या टू पाई पर होता है, सॉरी टू पाई नहीं, ओनली पाई। और वाई एक्सिस क्या होता है कि वाई एक्सिस आपका पाई बाई टू पे होता है और ये थ्री पाई बाई टू। तो इसका मतलब ये जीरो किसके इक्वल होगा, टू पाई के भी इक्वल होगा जब पूरा रिवोल्यूशन आएगा, ठीक है। तो <clears throat> अब ये वन और जीरो रेडियन के अकॉर्डिंग चले तो ये किस कौन से trigonometric function में आते हैं, ये वन तो आता है। अगर मैं कोस जीरो की बात करूँ, यहाँ पर जीरो है ना, तो एंगल जीरो, तो कोस जीरो की बात करूँ तो ये किस फॉर्म में आएंगे आपके, कोस जीरो पे क्या होता है आपका वन होता है, तो इसका मतलब कोस थीटा, और जीरो पर कौन होता है साइन थीटा, तो ये आपका साइन थीटा। सारे ट्रिग्नोमेट्री में, सारे इस फंक्शन में क्या होगा, कोस थीटा और साइन थीटा के अकॉर्डिंग ऑर्डर पे आएंगे। नेक्स्ट पॉइंट, अगर हम एक्स एक्सिस पे लें, एक्स एक्सिस पर, तो थीटा क्या होगा आपका? थीटा जो होगा, रेडियन की बात कर रहे हैं कि थीटा जो होगा एन पाई होगा, मतलब पाई के साथ भी कितने भी मल्टीप्लिकेशन हो तो एन जो बिलोंग करेगा वो इंटीजर से बिलोंग करेगा, ठीक है। तो एक्स एक्सिस पर, एक्स वाई एक्सिस पर क्या होगा? वाई एक्सिस पर थीटा जो होगा वो होगा आपका two n plus one pi by two होगा, ठीक है। और एन किससे बिलोंग करेगा? इंटीजर से बिलोंग करेगा। ये किसमें होंगे? सिर्फ वाई एक्सिस पर होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि वाई एक्सिस पर क्या होंगे? सभी ओड मल्टीप्लिकेशन होंगे। वाई एक्सिस पर सभी ओड मल्टीप्लिकेशन होंगे पाई बाई टू के, odd multiple, odd multiple of pi by two, ठीक है। तो एक्स एक्सिस पर क्या होंगे? कोई भी इंटीजर के साथ ये मल्टीपल हो सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, अगर मैं फर्स्ट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में देखूं यानी जीरो डिग्री एंगल पर, तो मेरा साइन एक्स जो होगा, साइन थीटा जो होगा वो जीरो होगा। लेकिन किस किस जगह पे जीरो होगा? कोई भी पाई की मल्टीप्लिकेशन एन के साथ हो वहाँ पर साइन थीटा क्या होगा? जीरो। और कोस थीटा कब कब वन होगा, सॉरी जीरो कब होगा? जब वहाँ पर टू एन प्लस वन, मतलब कि ओड मल्टीप्लिकेशन हो पाई बाई टू। इस बात का ध्यान रखना। Next point, trigonometric function sine कैसे डिनोट करते हैं इनको, ठीक है। अगर मैं कहूँ ये बात कि आप जीरो से लेके प्लस में चले जाए, ये जीरो गया, ये पाई बाई टू हो गया, ठीक है, और ये थ्री पाई बाई टू, तो जीरो से pi by, pi by two की तरफ चले तो यहाँ पर क्या होता है? प्लस थीटा होता है, और जीरो से नीचे की तरफ चले तो ये आपका क्या होता है? माइनस थीटा होता है। तो इस अकॉर्डिंग मैं cos theta, cos theta, cos theta को क्या बोल दूंगा कि आपका क्या होगा? साइन माइनस थीटा होगा। As it is sine theta कितना होगा आपका, साइन थीटा कितना होगा, माइनस साइन थीटा हो जाएगा। तो इसका मतलब इधर जो साइन थीटा जाएगा तो इधर किस चीज़ का जाएगा, साइन माइनस थीटा का जाएगा, साइन माइनस साइन थीटा जाएगा, सॉरी। तो इस सर्कल में क्या पता लगा कि इस वन पॉइंट से इस वन पॉइंट से चलने के लिए कोस थीटा को यहाँ तक जाना पड़ेगा अगर वो जीरो होगा तो। तो माइनस वन से लेकर कोस थीटा वन तक, क्या बोला कि ये जीरो से पाई बाई, सॉरी कोई गलत तो नहीं हो गया, हाँ जीरो से लेकर पाई बाई टू तक। अगर बोल दूं कि मैं माइनस वन से लेकर साइन थीटा वन, तो ये, ये आपका माइनस वन आएगा यहाँ पर। ये क्या हो गया, यहाँ पर वन आएगा और यहाँ पर आपका साइन माइनस वन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, मतलब कि इसमें क्या होगा, इसमें तो क्या होगा आपका जीरो से लेकर जीरो से लेकर एक्स जो होगा, थीटा जो होगा वो किस किस के बीच में होगा, जीरो से पाई के बीच में होगा। और इसमें क्या होगा, पाई बाई टू से लेकर थीटा जो होगा pi three pi by two तक होगा। नेक्स्ट पॉइंट, अब कुछ ट्रिग्नोमेट्री रेशियो के ग्राफ के बारे में बात करते हैं। तो हमें फर्स्ट पॉइंट पता है कि साइन रेशियो के एंगल कहाँ कहाँ कितने बनेंगे। तो साइन जीरो पर क्या होता है, zero, pi by six, pi by six पर कितना होता है, one by two, zero, pi by six, pi by four, pi by three, pi by two, pi, next three pi by two और ये आपका टू पाई।
और इधर को क्या आएँगे आपके साइन, ठीक है, cos, sine, cos, tan, cot, sec और ये आपका कोसेक। तो इनकी वैल्यू याद रखना ज़रूरी है। तो <clears throat> साइन जीरो पर क्या होता है जीरो, पाई बाई सिक्स पर one by two, pi by four पर वन बाई रूट टू और पाई बाई थ्री पर रूट थ्री बाई टू और पाई बाई टू पर क्या होता है वन। इतना तो मुझे पता है। नेक्स्ट पहले जो टेंथ में पढ़ा हुआ है वो कर लेते हैं। टेन ये इसका उल्टा हो जाएगा, यहाँ वन या रूट थ्री बाई टू, ये वन बाई रूट टू, ये वन बाई टू और यहाँ zero. Next point sine upon cos होता है तो जीरो अपॉन वन जीरो होता है, ये आपका वन बाई रूट थ्री हो जाएगा, ये आपका वन, ये आपका रूट थ्री और ये क्या होगा इन्फिनिटी होगा, क्योंकि एनीथिंग के नीचे अगर हम जीरो रखें तो ये आपका इन्फिनिटी होता है, ठीक है। तो <clears throat> और इन्फिनिटी डिवाइड बाय जीरो कर दे तो ये आपका एनीथिंग होता है, और जीरो डिवाइड बाय एनीथिंग कर दे, कर देते हैं तो ये आपका वन होता है, ठीक है। नहीं सॉरी जीरो होता है ये भी। तो कोट कट कोट अब टेन का उल्टा तो इन्फिनिटी यहाँ आ जाएगा और root three one, one by root three और ये कितना हो जाएगा zero. Sec theta, sec zero कितना होता है cos one by one, one, two by root three, reciprocal of cos, ठीक है। तो ये रूट टू हो जाएगा, ये टू हो जाएगा और ये आपका वन बाई जीरो इन्फिनिटी हो जाएगा, ठीक है। तो कोसेक, तो ये आपका वो वन बाई जीरो इन्फिनिटी, ये साइन का रेसिप्रोकल हो जाएगा इन्फिनिटी, ये टू हो जाएगा, ये आपका रूट टू हो जाएगा, ये आपका टू बाई रूट थ्री हो जाएगा और ये आपका वन बाई वन वन। इतना तो हमने टेंथ क्लास में पढ़ा था, लेकिन अब क्या करेंगे, Pi three pi by two and two pi. तो साइन पाई पर कितना हो गया था, माइनस सॉरी साइन पाई, अच्छा टू पाई जीरो, यहाँ पर भी क्या होगा आपका जीरो, और यहाँ थ्री पाई बाई टू पे क्या होगा माइनस वन। ठीक, कोस पाई पर कोस जीरो वन हो चुका था, अब यहाँ कितना आएगा पाई बाई टू पे जीरो, पाई पे आपका माइनस वन हो जाएगा, थ्री पाई बाई टू पे जीरो और two pi one. Next tan zero पे जीरो था, पाई बाई टू पे इन्फिनिटी, यहाँ पे कितना आ जाएगा sine upon cos, sine upon cos मतलब जीरो, तो ये इन्फिनिटी हो जाएगा, ये आपका जीरो हो जाएगा, यहाँ पे आपका इन्फिनिटी चला जाएगा, ये कोस अपॉन साइन जीरो, ये आपका इन्फिनिटी। नेक्स्ट सेक होता है one by cos, one by minus one minus one, one by zero infinity और one by one one. Next point cosec में वन बाई साइन होता तो वन बाई जीरो इन्फिनिटी हो जाएगा, one by minus one minus one और वन बाई जीरो इन्फिनिटी। ये आपके ट्रिग्नोमेट्री रेशियो के टेबल्स हैं, इससे आपका ग्राफ बनेगा। ग्राफ, ग्राफ बनाने से पहले कौन से क्वाड्रेंट में किसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है किसकी नेगेटिव होती है वो चेक करते हैं। तो मेरे पास क्वाड्रेंट है, तो क्वाड्रेंट में क्या है, ये तो इस क्वाड्रेंट में जाओगे आप, यानी कि थीटा, इसी क्वाड्रेंट को मैं क्या बोलूँगा, जीरो प्लस थीटा बोलूँगा, ठीक है, और क्या बोलूँगा टू पाई प्लस थीटा हो जाएगा, और क्या बोल सकता हूँ pi by two minus theta. इस क्वाड्रेंट को, फर्स्ट क्वाड्रेंट को क्या बोलता हूँ मैं, zero plus theta, two pi by two pi plus theta, pi by two minus theta. Second quadrant को क्या बोलूँगा, pi by two plus theta, और क्या बोल सकता हूँ इसको मैं, ये two pi minus theta, two नहीं sorry only pi minus theta. Third quadrant को क्या बोलूँगा कि माइन पाई प्लस थीटा और three pi, three pi minus three pi by two minus theta. इस क्वाड्रेंट को क्या बोलूँगा, three pi by two plus theta. Next और क्या बोल सकते हैं, टू पाई माइनस थीटा या फिर जीरो माइनस थीटा, ये आपका क्वाड्रेंट में होगा। और इसमें वैल्यू कौन कौन सी पॉजिटिव होती हैं, कहाँ पर क्या क्या वैल्यू पॉजिटिव होती हैं। अगर हम जीरो से पाई बाई टू की तरफ चलें तो इसमें सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। इससे नेक्स्ट वाले में चलें तो इसमें क्या होता है आपका, साइन थीटा पॉजिटिव होता है और कौन सा पॉजिटिव होता है, कोसेक थीटा। जो रेसिप्रोकल है साइन थीटा का तो कोसेक थीटा भी आपका पॉजिटिव होता है। इससे नेक्स्ट वाले में चलें तो इसमें कौन कौन से पॉजिटिव होंगे, टेन थीटा पॉजिटिव रहेगा और कोट थीटा पॉजिटिव रहेगा। और इसमें इस साइड चले, इसमें कौन कौन से बाकी दो बच गए वो पॉजिटिव रहेंगे। कौन कौन से पॉजिटिव हैं, कोस थीटा और इसका इनवर्स सेक थीटा, ये पॉजिटिव रहेंगे, इनका पॉजिटिव रहेंगे इन क्वाड्रेंट में, क्वाड्रेंट में। तो, तो ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये आपका सेकंड, ये आपका थर्ड, ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। ये जीरो या टू पाई हो जाएगा, ये पाई बाई टू रहेगा और ये पाई हो जाएगा। और इस साइड कौन सा एंगल है, थ्री पाई बाई टू। तो पता चल गया कौन से क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव है। फर्स्ट में सारे पॉजिटिव हैं, सेकंड में साइन कोसेक पॉजिटिव हैं, थर्ड में टेन थीटा और कोट थीटा पॉजिटिव और लास्ट वाले में कोस थीटा और सेक थीटा पॉजिटिव है। नेक्स्ट पॉइंट, अब इनके ग्राफ चेक करते हैं। पहले बनाते हैं साइन का ग्राफ। साइन थीटा, मेरा कोई भी फंक्शन है y is equal to sine theta, तो साइन थीटा, साइन थीटा मतलब मैंने क्या बोला था कि पाई के साथ एन की कोई भी मल्टीप्लाई हो ये जीरो हो जाएगा। कब होएगा, जब एन के साथ पाई की कोई भी मल्टीप्लाई हो और एन बिलोंग हो इंटीजर्स से। चलो चेक करते हैं ग्राफ कैसे बनेगा।
ये आपका वाई क्वाड्रेंट है, ये आपका एक्स क्वाड्रेंट। तो यहाँ पे मैंने वन पॉइंट ले लिया और ये कितना जीरो और ये कितना माइनस वन। तो यहाँ पर पाई बाई टू, यहाँ पर पाई, यहाँ पर थ्री पाई बाई टू, यहाँ पर टू पाई, ज़्यादा से ज़्यादा टू पाई ले लेते हैं, ठीक है। इस साइड भी माइनस में चले जाएंगे अब एंगल, तो माइनस पाई बाई टू, यहाँ पर माइनस पाई, यहाँ पर minus three pi by two, यहाँ पर माइनस टू पाई। अब एंगल चेक करते हैं कैसा ग्राफ बनेगा इसमें। मैंने क्या बोला, साइन थीटा जीरो रहेगा कब, जब पाई का पाई की कोई भी मल्टीप्लाई, मतलब पाई की ये भी मल्टीप्लाई है, ठीक है, ये भी मल्टीप्लाई है और ये भी मल्टीप्लाई है पाई की, पाई की ये भी मल्टीप्लाई है और ये भी मल्टीप्लाई, मतलब इन सारे पॉइंटों पर ग्राफ क्या रहेगा, जीरो रहेगा। और साइन थीटा वन हो जाएगा, sine theta is equal to one हो जाएगा, कब हो जाएगा, two n plus one pi by two पर, ठीक है। तो इसका मतलब चलो या तो वन रहेगा या माइनस वन रहेगा, चेक चेक करते हैं। तो जीरो से चलाते हैं, जीरो और पाई बाई टू पे कितना था वन, ये, और थ्री पाई बाई टू पे माइनस वन। तो ग्राफ कैसे बनेगा, कर्व में बनाना है, कुछ इस प्रकार बनेगा साइन का। तो as it is minus pi by two पे, पाई बाई टू पे वन था, माइनस पाई बाई टू पे क्या होगा, माइनस का वन हो जाएगा, यहाँ पर आएगा पॉइंट। और थ्री पाई बाई टू पे क्या हो जाएगा, इधर माइनस वन था, इधर क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। तो ये ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा आपका। मतलब क्या कह रहा है देखो, ये आपका ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ठीक है, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट है, ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट है और ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट है। तो इसका मतलब साइन, साइन क्या कह रहा है कि साइन अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहेगा तो first quadrant, first second third fourth, तो साइन का क्वाड्रेंट में क्या होगा, अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहेगा तो हमेशा क्या होगा, देखो पॉजिटिव में जा रहे हैं ना, इससे ऊपर सारे पॉजिटिव में गए हैं, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होगा आपका पॉजिटिव आएगा, ठीक है। और फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या शो कर रहा है, इससे नीचे वाले नेगेटिव माइनस, देखो माइनस वन है यहाँ पे एज it is. अगर आपका सेकंड क्वाड्रेंट में रहेगा इससे ऊपर तो सेकंड क्वाड्रेंट में भी क्या है, पॉजिटिव साइन। नेक्स्ट, अच्छा अब pi by two third quadrant में आ गया तो थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होगा इसका माइनस। तो ये थे कुछ डिटेल साइन के बारे में। नेक्स्ट डिटेल पढ़ेंगे कोस के बारे में। कोस थीटा वन रहेगा, कब रहेगा, y is equal to cos theta is equal to one. One कब रहेगा, जब आप एन के साथ पाई की मल्टीप्लाई करोगे तो एन बिलोंग करेगा कोई भी इंटीजर। एज it is अगर कोस थीटा अगर आपको जीरो करना है तो वो क्या कहेगा कि two n plus one pi by two के साथ कोई भी मल्टीप्लाई करोगे ओड नंबर्स ओड इंटीजर्स, तो इसका ग्राफ चेक करते हैं कैसा बनेगा। ये y है, ये x, ये आपका माइनस, वो ये आप यहाँ पर वन हो जाएगा, वन, और ये आपका माइनस वन। तो इस साइड क्या है, ये तो जीरो हो गया और ये जीरो हो गया, अब आगे pi by two, pi, three pi by two और ये आपका टू पाई, और इस साइड पाई, बाई टू भी माइनस का, इस साइड माइनस पाई, इस side minus three pi by two, इस साइड माइनस टू पाई, ठीक है। अब क्या बोला, ध्यान से देखना कि वन कब रहेगा, सॉरी जीरो कब रहेगा, जब odd multiplication with pi by two, मतलब पाई बाई टू के साथ ओड मल्टीप्लिकेशन, तो मतलब यहाँ पे कितना रहेगा आपका, जीरो रहेगा, ये पॉइंट जीरो, और इस साइड भी क्या रहेगा, जीरो, ठीक है। और इस साइड जीरो, इस साइड जीरो, मतलब इन पॉइंट पर क्या रहेगा, जीरो। और वन कब रहेगा, जब एन पाई, पाई के साथ कोई भी मल्टीप्लाई तो वन हो जाएगा, तो जीरो का भी पाई का मल्टीप्लिकेशन है यहाँ पर वन, और पाई में जाते ही, हाँ एक चीज़ और, पाई में जाएगा, पाई, पाई के पास जाएगा तो कोस माइनस वन होता है, पाई की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, जो हमने टेबल में पढ़ी थी, तो पाई की वैल्यू हो जाएगी माइनस वन, और टू पाई की फिर क्या हो जाएगी वन, प्लस का वन। इधर पाई की वैल्यू क्या बताई थी मैंने, माइनस वन, ठीक है, और ये वन। चलो ग्राफ बना लो इसका, ग्राफ में बनाते हैं इसका ग्राफ। अब ध्यान से चेक करना कि क्वाड्रेंट कैसे हैं इसके, जहाँ पर जीरो टच हो जाए वो, एक मिनट एक मिनट, जीरो से पाई बाई टू ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, और पाई बाई टू से पाई ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट है, ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट हो गया, और बाकी आगे फोर्थ क्वाड्रेंट है। ये आपका फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये आपका फोर्थ। तो अब देखो यहाँ पर किसकी कोस थीटा का था ना, cos theta first, second, third और फोर्थ।
तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये ऊपर है, ये वाला फर्स्ट क्वाड्रेंट ये है ऊपर, तो ये आपका प्लस हो गया। सेकंड क्वाड्रेंट में नीचे चला गया तो ये माइनस में चला गया। थर्ड क्वाड्रेंट में भी नीचे है तो ये आपका माइनस, और ये लास्ट क्वाड्रेंट में क्या है, ऊपर है ना, तो ये आपका प्लस। ठीक है, तो इसलिए कोस थीटा कहाँ का प्लस होता है, वन में होता है और लास्ट में होता है। Next tan theta, tan theta, tan theta जब जीरो होगा तो कहाँ होगा, एन पाई बाई, जो कि एन बिलोंग करेगा जीरो से, सॉरी एन बिलोंग करेगा इंटीजर से। ग्राफ चेक करते हैं कैसा बनेगा इसका। चलो एक चीज़ और रहेगी ना, जीरो होगा जब ये होगा, और इन्फिनिटी होगा जब क्या होगा, इन्फिनिटी होगा जब आपका two n plus one pi by two. ठीक है, तो ग्राफ चेक करते हैं इसका क्या होगा। ये एक्स, ये आपका वाई, ये जीरो, ये पाई बाई टू, ये पाई, ये थ्री पाई बाई टू और ये टू पाई। इस side minus pi by two, minus pi, minus three pi by two और ये माइनस टू पाई। ठीक है, तो अब क्या बोला है कि जीरो कब होगा, जीरो कब होगा जब एन पाई हो, तो ये आपका वन है, ये आपका इन्फिनिटी हो जाएगा ऊपर। ठीक, तो जीरो पे जीरो रहेगा टेन, और इस यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर भी कितना जीरो, और जीरो, ये भी जीरो। ठीक है, अब सेकंड पॉइंट आराम से सुनना, क्या कह रहा है कि इन्फिनिट हो जाएगा जब टू एन प्लस वन होगा, तो इसका मतलब पाई बाई टू पे क्या होगा, इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी पे चला जाएगा ये, तो ये आपका इन्फिनिटी पे चला जाएगा, मतलब टच नहीं होगा क्वाड्रेंट के। तो इधर भी क्या होगा, इन्फिनिटी, इधर भी, यानी इन्फिनिटी तो कहीं भी लगा लेते हैं, ठीक है। तो इधर इन्फिनिटी लगा दिया, यहाँ पर भी इन्फिनिटी, मतलब दोनों तरफ हमने इन्फिनिटी लगा दिए। नीचे भी आपका माइनस वन और माइनस इन्फिनिटी, इन्फिनिटी प्लस हो चाहे माइनस इन्फिनिटी रहता है, टच नहीं होना चाहिए। ये इन्फिनिटी, ये माइनस इन्फिनिटी। चलो चेक करते हैं। तो जीरो से इन्फिनिटी की तरफ गए टेन, जीरो से इन्फिनिटी की तरफ गए, ठीक है। इस साइड इन्फिनिटी से लेकर जीरो गए और फिर जीरो से इन्फिनिटी गया। इस साइड इन्फिनिटी से लेकर जीरो है। इस साइड क्या होगा कि पाई बाई टू माइनस से जीरो टच कर दो सभी को, ये ग्राफ बनेगा टेन का, ठीक है। क्वाड्रेंट चेक करते हैं इसमें क्या है। तो क्वाड्रेंट टच नहीं होना चाहिए इसका। First quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. ये आपका फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ। तो टेन थीटा फर्स्ट में क्या होगा, सेकंड में क्या होगा, थर्ड में क्या होगा और फोर्थ में क्या होगा। चलो चेक करते हैं क्या होगा। तो फर्स्ट में तो क्या है, ऊपर की तरफ है ना, तो ये प्लस हो जाएगा फर्स्ट में, ठीक है। सेकंड में, सेकंड में नीचे से ऊपर आ रहा है तो नीचे है तो माइनस, थर्ड में, थर्ड में फिर ऊपर चला गया तो ये प्लस, और लास्ट में माइनस नीचे है। तो ये आपका टेन थीटा के बारे में है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका cot theta. Cot theta y is equal to cot theta कब होगा, इन्फिनिटी होगा। कब होगा, जब आपका पाई के साथ एन मल्टीप्लिकेशन हो, ठीक है। और जीरो कब होगा, जब आपका odd multiplication with pi by two हो।
with pi by two, ठीक है। तो ये है कंडीशन। तो इसका ग्राफ चेक करते हैं कैसा होगा। टेन का उल्टा हो जाएगा जिसमें, चलो चेक करते हैं फिर भी, एक्स वाई, ये जीरो, ये पाई बाई टू, ये pi, three pi by three pi by two और ये आपका टू पाई। चलो एक ही क्वाड्रेंट कर देते हैं, इसी में चारों क्वाड्रेंट बना देंगे। इधर क्या रखें, माइनस पाई बाई टू रख देते हैं और ये माइनस पाई, बस माइनस पाई तक चेक करते हैं। तो जीरो कहाँ कहाँ होगा वो चेक करो पहले। Odd multiplication with pi by two, तो ये ये जीरो होगा इसका, ये भी जीरो होगा, ठीक है, तो ये जीरो होगा। अब इन्फिनिटी कहाँ होगा, इन्फिनिटी कहाँ होगा ऊपर, तो जीरो पे इन्फिनिटी मतलब टच नहीं होना चाहिए, ये आपका इन्फिनिटी पॉइंट। तो इन्फिनिटी दोनों तरफ रख लेते हैं। ये आपका क्वाड्रेंट हो गया, तो ये इधर इन्फिनिटी हो जाएगा और इधर इन्फिनिटी हो रहेगा। और क्या हो गया, पाई बाई टू, ये आपका इन्फिनिटी हो जाएगा। तो ग्राफ को चेक करते हैं, तो ग्राफ कुछ ऐसा जाएगा कोट का। ये आपका कोट का ग्राफ है, ठीक है। तो क्वाड्रेंट चेक करते हैं, क्वाड्रेंट कैसे चेक करेंगे, ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट हो गया, ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट है, ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। तो first, second, third and fourth, fourth. तो कोट के साइन देखें कहाँ कहाँ प्लस होंगे कहाँ minus. Cot theta, first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में कैसा रहेगा, प्लस ऊपर की तरफ है, सेकंड में माइनस नीचे की तरफ, थर्ड में फिर ऊपर की तरफ और फोर्थ में नीचे की तरफ। तो ये आपके साइन रहेंगे क्वाड्रेंट के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आ, आ जाएगा सेक सेक रेशियो तो sec theta sec theta infinity कब कब रहेगा? सॉरी पहले ज़ीरो नहीं वन पुट करते हैं। सेक थीटा वन रहेगा जब आपका पाई के साथ एन मल्टीप्लिकेशन हो। और इन्फिनिटी कब रहेगा? जब आपका पाई बाई टू के साथ ओड मल्टीप्लिकेशन हो तो वहाँ पर आपका इन्फिनिटी बन जाएगा। चेक करते हैं। एक्स वाई तो आपका वन यहाँ पे रहेगा और इन्फिनिटी, ठीक है, और यहाँ पे माइनस वन रह जाएगा और यहाँ पे इन्फिनिटी माइनस का, ठीक है। तो ये आपका ज़ीरो, ये आपका पाई बाई टू, ये आपका टू पाई, सॉरी पाई, ये आपका थ्री पाई बाई टू, ये आपका टू पाई। इस साइड दो ही ले लेते हैं, pi by two minus pi by two और इधर माइनस पाई, ठीक है। अब क्या बोला कि वन कब रहेगा? जब मल्टीप्लिकेशन विद ऑफ पाई, तो पाई के साथ मतलब ज़ीरो मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पर रहेगा और पाई में नेगेटिव माइनस वन चला जाएगा, ठीक है। तो माइनस वन चेंज कर लेता हूँ, एक एक पॉइंट ये रहा और दूसरा पॉइंट माइनस वन यहाँ बनेगा और टू पाई ये फिर प्लस का हो जाएगा यहाँ पर जाके। इधर पाई पर वन रहेगा ना तो ये आपका नीचे आ जाएगा माइनस पाई माइनस वन। अब क्या बोले, इन्फिनिटी कब रहेगा? जब ओड मल्टीप्लिकेशन हो, मतलब odd multiplication pi by two है तो यहाँ पर आपका इन्फिनिटी चला जाएगा और यहाँ पर भी इन्फिनिटी, ठीक है। अगर पाई बाई टू के ऊपर नीचे, अब की बार नीचे आएगा और थ्री बाई पाई टू पे नीचे रहेगा, ठीक है। तो और थ्री बाई पाई टू पे इन्फिनिटी, दोनों तरफ इन्फिनिटी लगा देते हैं। चलो चेक करते हैं क्या ग्राफ बनेगा। तो कराओ मैं एडजस्ट करना है इसको।
ये ग्राफ बनेगा सेक थीटा का। अरे यार कोई ना, इसके क्वाड्रेंट बता देता हूँ मैं क्या कुछ है। सेक थीटा का क्वाड्रेंट लिखने रह गए थे, बस नोटिस करवाना था। देखो ये जीरो से पाई बाई टू था, तो यहाँ पर क्वाड्रेंट ऊपर था फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट हो जाएगा पाई, तो ये आपका नीचे था, ठीक है, नीचे ही पूरा कर्व था ये, मतलब थ्री पाई बाई टू और टू पाई, टू पाई पे कहाँ था, ये टू पाई ऊपर की तरफ था। चेक कर लेना प्रीवियस पीछे करके वीडियो को। तो ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, फर्स्ट, ये आपका सेकंड, ये आपका थर्ड, ये आपका फोर्थ। अब इसमें चेक करो, फर्स्ट में क्या है प्लस, सेकंड में माइनस, माइनस, थर्ड में क्या है माइनस, और फोर्थ में क्या है प्लस। ये आपके क्वाड्रेंट में आ जाता है सेक थीटा। नेक्स्ट लास्ट है कोसेक थीटा, कोसेक थीटा ये आपका वन सॉरी इन्फिनिटी कब बनाएगा, इन्फिनिटी जब बनाएगा जब आपका पाई के साथ एंड मल्टीप्लिकेशन हो, और जी वन कब बनाएगा जब आपका टू एन प्लस वन मतलब पाई बाई टू के साथ ओल्ड ऑड मल्टीप्लिकेशन हो। चेक करते हैं ग्राफ, तो ये इन्फिनिटी हो जाएगा, इधर ये वन, ये माइनस वन और इधर माइनस इन्फिनिटी। तो ये आपका पाई बाई टू, ये आपका पाई बाई टू, ये आपका जीरो, ये पाई, ये three pi by two, three pi by two और ये आपका टू पाई। इस side minus pi by two और ये माइनस पाई।
चेक करें कैसा ग्राफ बनेगा। वन कब कब है जब आपका odd multiplication with pi by two हो, तो मतलब पाई बाई टू पे one, three by by two पे माइनस वन हो जाएगा, पाई बाई टू पे माइनस वन। अब इन्फिनिटी कब रहेगा? इन्फिनिटी जब आपका पाई के साथ मल्टीप्लिकेशन, तो पाई इन्फिनिटी मतलब ये, तो इसका नीचे ही हो जाएगा, और जीरो भी तो पाई के साथ मल्टीप्लिकेशन होता है तो ये भी नीचे आ जाएगा, इस साइड नीचे इस साइड ऊपर इन्फिनिटी पे, तो पाई के साथ इन्फिनिटी और यहाँ इन्फिनिटी, तो टू पाई पर भी क्या होगा, इन्फिनिटी। तो ये ग्राफ कैसा बनेगा, कुछ ऐसा बनेगा। क्वाड्रेंट चेक करते हैं इसका। ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया, ये आपका सेकंड, थर्ड और फोर्थ, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। तो cosec theta, cosec theta first में क्या रहेगा, सेकंड में क्या रहेगा, थर्ड में क्या रहेगा और फोर्थ में क्या रहेगा। तो फर्स्ट में तो आपका रह जाएगा, फर्स्ट में प्लस और सेकंड में क्या है प्लस, ऊपर की तरफ है दोनों। थर्ड और फोर्थ में क्या है नीचे की तरफ, तो माइनस माइनस। ये आपके कोस थीटा ग्राफ और क्वाड्रेंट थे। अब लास्ट पॉइंट चेक कर लेते हैं, सभी का क्वाड्रेंट एक में कर लेते हैं, टेबल बना लेते हैं। Sine theta, sine, cos, tan, cot, sec, cosec. Quadrant लिख रहा हूँ ऊपर, ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट है, ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट है, ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट है।
साइन फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होता है, आपके सभी प्लस हैं, सभी प्लस होंगे। फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपके सभी प्लस होंगे, कोई भी नेगेटिव नहीं रहेगा। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होगा, एक ये प्लस होगा और एक ये प्लस होगा, ठीक है, क्योंकि दोनों रेसिप्रोकल हैं। थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होगा, ये प्लस रहेगा और ये प्लस रहेगा। लास्ट क्वाड्रेंट में ये प्लस रहेगा और ये प्लस रहेगा, ठीक है। और सारे में क्या होगा, नेगेटिव नेगेटिव आएंगे सभी, सभी नेगेटिव। थर्ड क्वाड्रेंट में साइन क्या होगा, नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, सारे क्या होंगे, नेगेटिव। अब देखो साइन फर्स्ट क्वाड्रेंट में प्लस, सेकंड में प्लस, थर्ड में नेगेटिव, फोर्थ में नेगेटिव। कोस फर्स्ट में प्लस, सेकंड में माइनस, थर्ड में माइनस, फोर्थ में प्लस। टेन फर्स्ट में प्लस, सेकंड में माइनस, थर्ड में प्लस, फोर्थ में माइनस। तो फर्स्ट कोट में कोस्ट फर्स्ट में क्या होगा, प्लस, सेकंड में माइनस, थर्ड में प्लस, फोर्थ में माइनस। सेक फर्स्ट में प्लस, सेकंड में माइनस, थर्ड में माइनस, फोर्थ में प्लस। कोसेक फर्स्ट में प्लस, सेकंड में प्लस, थर्ड में माइनस और फोर्थ में माइनस, ठीक है। तो इस तरह से हमने प्रूफ क्या किया कि हमारे पास कोई भी क्वाड्रेंट है, कोई भी क्वाड्रेंट, ठीक है, तो ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये आपका सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ। तो सभी पॉजिटिव किस में थे, फर्स्ट में, तो यहाँ पे सभी रेशियोज पॉजिटिव रहेंगे, ठीक है। यहाँ पर only sine and cos, cosec sorry positive रहेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपका टेन और कोट क्या रहेंगे, पॉजिटिव रहेंगे, और यहाँ पे only sec and cos positive रहेंगे, ठीक है। ये था आपका 3.2 के introduction के बारे में। Thank you, have a nice day, जय हिंद।